Hello friends, welcome to my study feed channel. दोस्तों आज का टॉपिक है मनोविज्ञान तथा शरीर रचना विज्ञान के आधार पर मनुष्य की आयु, यानी मनुष्य की आयु की गणना कैसे की जाती है मनोविज्ञान तथा शरीर रचना विज्ञान के आधार पर। तो आज का टॉपिक वेरी इंटरेस्टिंग है और इस टॉपिक से क्वेश्चन जरूर से जरूर पूछे जाते हैं। आप प्रीवियस ईयर के कोई भी क्वेश्चन पेपर उठा के देख लीजिए, इस टॉपिक से जरूर क्वेश्चन आते हैं। तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए जानते हैं मनोविज्ञान तथा शरीर रचना विज्ञान के आधार पर मनुष्य की आयु की गणना कैसे की जाती है। तो ये चार प्रकार से की जाती है। पहला है कालक्रम आयु, जिसे Chronologycal Age कहते हैं। दूसरा है शरीर रचना आयु, जिसे Anatomical Age कहते हैं, ठीक है। और तीसरा है शारीरिक क्रियात्मक आयु या दैहिक आयु, जिसे Physiological Age कहते हैं, ठीक है। और चौथा मानसिक आयु यानी Mental Age. इस चार प्रकार से मनुष्य की आयु की गणना मनोविज्ञान तथा रचना विज्ञान के आधार पर किया जाता है। तो चलिए जानते हैं सबसे पहले कालक्रम आयु के आधार पर यानी कि Chronologycal Age के आधार पर मनुष्य की आयु की गणना कैसे की जाती है। तो Chronologycal Age यानी कि कालक्रम आयु का मतलब है कि जन्म, जब बच्चा जन्म लिया है और आज तक, जन्म से लेकर आज तक की आयु को कालक्रम आयु में गणना की जाती है। तो ये कैसे की जाती है? ये जन्म से लेकर वर्षों, महीनों और दिनों में गणना की जाती है। बस इसके लिए एक बात याद रखिएगा कि ये वर्षों, महीनों और दिनों में गणना की जाती है, ठीक है। जहां भी वर्षों, महीनों और दिनों की बात आए वह कालक्रम आयु रहेगी। तो क्वेश्चन इस प्रकार से पूछता है कि किसमें जन्म से लेकर वर्षों, महीनों, दिनों में गणना की जाती है, तो कालक्रम आयु में, Chronologycal Age में, ठीक है, Chronologycal Age में गणना की जाती है। तो क्वेश्चन ऐसे पूछेगा। और इसको, इसलिए इसको कैलेंडर एज के नाम से भी जाना जाता है, कैलेंडर आयु के नाम से भी जाना जाता है, स्कूल तथा मार्कशीट की आयु के नाम से भी इसे जाना जाता है। तो क्वेश्चन जैसे कि बारह पाँच उन्नीस सौ बहत्तर अर्थात बारह मई उन्नीस सौ बहत्तर, इस तरीके से गणना की जाती है। जैसे आप एक स्कूल में एडमिशन कराने जानते हैं, जाते हैं या कोई चीज बनाते हैं कि इसका आयु कितने हो रहा है, तो ये सब वहाँ पे कालक्रम आयु Chronologycal Age का ही प्रयोग किया जाता है। एक स्कूल का मार्कशीट बनाते हैं, स्कूल में एडमिशन कराते हैं, तो एक Chronologycal Age का ही प्रयोग करते हैं। तो इस प्रकार से Chronologycal Age से है, कितने क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि Chronologycal Age क्या है, तो जन्म से लेकर आज तक की आयु की गणना करना, यानी कि जन्म से लेकर वर्षों, महीनों, दिनों में गणना करना, ठीक है। तो इसे कैलेंडर आयु के नाम से किसे जाना जाता है, तो कालक्रम आयु को, Chronologycal Age को। स्कूल और मार्कशीट आयु के नाम से किसे जाना जाता है, तो कालक्रम आयु, Chronologycal Age को, ठीक है। तो इस प्रकार से क्वेश्चन इसमें से पूछ सकता है। इस प्रकार से पूछ सकता है कि वर्षों, महीनों और दिनों में और किस प्रकार के एज को मापा जाता है? तो Chronologycal Age को। दूसरा है शरीर रचना आयु यानी Anatomical Age. इसके अंतर्गत ऑसिफिकेशन ऑफ बोन यानी कि हड्डियों पर निर्भर करता है, जैसे कि कंकाल तंत्र, अस्थियों की परिपक्वता पर आधारित कि अस्थियां कितना परिपक्व हुए हैं, इस आधार पर हम इसकी गणना करते हैं, ठीक है, आयु की। जैसे कि अंगों के पूर्ण विकास से आयु का पता लगाना, ठीक है, जैसे कि उदाहरण के लिए एग्जाम्पल थ्रू इसमें दांतों की गणना करके आयु का पता लगाया जाता है, इसके पुला अस्थि के आधार पर पता लगाया जाता है, किससे किससे, दांतों की गणना करके इसके पुला अस्थि के आधार पर। और यहाँ पे कंकाल तंत्र अस्थियों की परिपक्वता की बात आए, ऑसिफिकेशन ऑफ बोन की बात आए, तो ये शरीर रचना यानी Mental Age के गणना की जाती है, ठीक है। इसमें महत्वपूर्ण है कुछ बिंदु कि इसके एज की गणना के लिए जो दाहिने हाथ की रेडियस बोन होती है, दाहिने हाथ की, ओनली दाहिने हाथ की, ठीक है, दाहिने हाथ की रेडियस बोन जो होती है उसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। बोन में इसके पुला अस्थि दांतों की गणना, दांतों की गणना करके तो किया जाता है, लेकिन दाहिने हाथ की रेडियस बोन का गणना करके इससे हड्डी की आयु का, देखिए हड्डी की आयु का पता कैसे किया जाता है कि हड्डी की आयु कितनी हो रही है, तो दाहिने हाथ की रेडियस बोन का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। इससे हड्डी की आयु ज्ञात की जाती है, इसलिए इसे एक्सरे एज के नाम से भी जाना जाता है। तो क्वेश्चन यहाँ पूछ सकता है कि एक्सरे एज के नाम से किस हड्डी को जाना जाता है, तो रेडियल बोन को एक्सरे एज के नाम से जाना जाता है। इससे, इसके द्वारा रेडियल बोन के द्वारा हड्डी के आयु का ज्ञात, आयु को ज्ञात किया जाता है। तो यहाँ पे वेरी इंपॉर्टेंट है कि वीडियो को एकदम ध्यान से सुनिएगा। अब पेड़ों की आयु का पता एनुअल रिंग द्वारा पता लगाया जाता है, ठीक है। तो ये था हमारा शरीर रचना आयु यानी Anatomical Age, ठीक है। आप समझ गए होंगे Anatomical age ossification of bone यानी कंकाल तंत्र अस्थियों की परिपक्वता पर आधारित होती है। अंगों के पूर्ण विकास से आयु का पता लगाया जाता है कि अंगों का पूर्ण विकास हो गया है, दांतों की गणना करके स्केपुला अस्थि के आधार पर, एंड हमारे जो रेडियस दाहिने हाथ की रेडियस बोन होती है उसके, उससे हड्डियों की आयु का ज्ञात किया जाता है, जिसे एक्सरे एज के नाम से जाना जाता है। तो ये सब पॉइंट है Anatomical Age के अंतर्गत। अब तीसरा है किस प्रकार से आयु की गणना की जाती है, दैहिक आयु या शारीरिक क्रियात्मक आयु या Physiological Age. तो इसके अंतर्गत कैसे गणना की जाती है, तो इसके अंतर्गत को एक कौमार्य से संबंधित है, यानी कि हार्मोन्स के स्राव से संबंधित है, ठीक है। जो हमारे बॉडी में चेंजेज आते हैं बॉयज एंड गर्ल्स में, उस पर आधारित है, ठीक है। जैसे कि ये आयु का निर्धारण Physiological Age में लड़कियों में मासिक धर्म यानी मस्ट्रेशन पीरियड, मैच्योरेशन पीरियड से पता चलता है कि उनकी आयु क्या हो रही है, ठीक है, ठीक है। और लड़कों में पुनरुनितंब रो, रोम यानी कि प्यूबिक हेयर यानी अंदरूनी अंगों पर जो हेयर हेयर आ जाते हैं यानी बाल आ जाते हैं शरीर पर बालों का आना आ, हमारे हेयर्स और दाढ़ी और मूछ का आना इन सबसे पता लगाया जाता है कि बालक या बालक का एज क्या हो रहा है। जैसे कि गुप्त अंगों काखों में बाल का आना ये सब लक्षण द्वारा ये पता लगाते हैं लड़कों में कि उसकी एज क्या हो रही है, ठीक है। ये सारे परिवर्तन जो बॉयज एंड गर्ल्स में होती हैं ये हार्मोन्स के स्राव के कारण होती है, ठीक है। तो हमारी बॉडी में जो भी चेंजेस आते हैं बॉयज एंड गर्ल्स में इन सब का गणना Physiological Age के अंतर्गत किया जाता है। तो इसको विशेष रूप से ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अब लड़कियों में मास्टुरेशन यानी कि मासिक मास्टुरेशन पीरियड यानी कि मासिक धर्म काल से पता लगाया जाता है कि उसकी आयु क्या हो रही है। एंड पुरुषों में प्यूबिक हेयर यानी हमारे कांखों में, हमारे अंदरूनी अंगों में बाल का आना, दाढ़ी मूछ आना, ये सारे जो हार्मोनल चेंजेस होती हैं इन सब के आधार पर दैहिक आयु यानी मानस क्रियात्मक आयु यानी Physiological Age की गणना की जाती है, ठीक है। नेक्स्ट है मानसिक आयु यानी Mental Age. इसमें बच्चे की मानसिक परीक्षण किया जाता है यानी उसकी बुद्धि का पता लगाया जाता है कि उसकी बुद्धि किस एज से रिलेट कर रही है। जैसे कि इसमें हम बालकों से उसकी आयु के अनुसार कार्यों की अपेक्षा करते हैं, ठीक है। जैसे कि एक वर्ष का बालक है या क्लास थर्ड क्लास का बालक है, यदि वह जोड़ घटाना अच्छे से कर लेता है तो ये माना जाएगा कि उसकी मानसिक आयु क्या है, सही है। तो मानसिक आयु को ज्ञात करने के लिए सूत्र का प्रयोग किया गया है कि बुद्धि लब्धि सूत्र का प्रयोग किया, IQ लेवल का पता लगाने के लिए आ, सूत्र बुद्धि लब्धि का सूत्र होता है मानसिक आयु अपान कालक्रम आयु यानी कि वास्तविक आयु, ठीक है, अपान गुणे सौ मानसिक आयु बटे कालक्रमिक आयु यानी वास्तविक आयु गुणे सौ यानी एम ए अपान सी यानी Mental Age अपान Chronologycal Age गुणे सौ। इस सूत्र द्वारा मानसिक आयु यानी बुद्धि लब्धि का पता लगाया जाता है। तो इस संबंध में टूकमैन मनोवैज्ञानिक ने कहा है कि मानसिक आयु एक ऐसा प्राप्तांक है जिसका निर्धारण जो है अपने ही उम्र या अपने से कम, ठीक है, मानसिक आयु एक ऐसा प्राप्तांक है जिसका निर्धारण अपने ही उम्र या अपने से कम उम्र या अपने से अधिक उम्र के बच्चों के औसत कार्य के निष्पादन के साथ उसका तुलना करके ज्ञात किया जाता है। जैसे एग्जाम्पल टू है कि जैसे कि कोई बच्चा छह वर्ष का है, ठीक है, यानी कि उसका वास्तविक आयु या कालक्रमिक आयु जो कहते हैं वो छह वर्ष का है, लेकिन वह आठ वर्ष की बुद्धि परीक्षा में सफल हो जाता है, ठीक है, तो क्या होगा, उसकी वास्तविक आयु तो छह वर्ष है, लेकिन उसका मान-, Mental Age यानी मानसिक आयु क्या हो जाएगा, आठ वर्ष का होगा, क्योंकि वो छह वर्ष का है और आठ वर्ष की बुद्धि परीक्षा जैसा, आठ वर्ष की बुद्धि परीक्षा में वो सफल हो जाता है। ठीक है, कहने का तात्पर्य है कि छह वर्ष का है लेकिन वो अपने से अधिक उम्र के बच्चों जैसा, उम, कार्य कर लेता है या उस अपने एज से ज्यादा बुद्धि का प्रयोग कर लेता है। ठीक है, यानी आठ वर्ष की बुद्धि परीक्षा में सफल हो रहा है तो उसकी मानसिक आयु क्या है, आठ वर्ष है और वास्तविक आयु छह वर्ष है। ठीक है, इसी प्रकार ये छह वर्ष का बालक है तो वो चार वर्ष की बुद्धि परीक्षा में सफल होता है तो उसकी मानसिक आयु चार वर्ष की है और वास्तविक आयु छह वर्ष की है। और यदि वह छह वर्ष का बालक है और छह वर्ष की बुद्धि परीक्षा में सफल होता है तो उसकी मानसिक आयु व वास्तविक आयु दोनों बराबर होंगी। तो इस प्रकार मानसिक आयु ज्ञात किया जाता है। तो मानसिक आयु व कालक्रमिक आयु यानी वास्तविक आयु के आधार पर बुद्धि लब्धि IQ लेवल चेक किया जाता है। तो IQ यानी इंटेलिजेंस क्वेटेंट, IQ का फुल फॉर्म क्या होगा, इंटेलिजेंस क्वेटेंट यानी बुद्धि लब्धि, बुद्धि का परीक्षा करना। तो IQ का सूत्र क्या हुआ, mental age upon chronological age गुणे सौ, यानी मानसिक आयु बटे वास्तविक यानी Chronologycal Age गुणे सौ। तो दोस्तों ये था मनुष्य की आयु की गणना कैसे की जाती है। तो चार प्रकार से की जाती है, मैंने बताया कालक्रम आयु यानी Chronologycal Age, शरीर रचना आयु यानी Anatomical Age, दैहिक आयु या शारीरिक क्रियात्मक आयु या Physiological Age, मानसिक आयु या Mental Age. इन चारों प्रकार से ज्ञात किया जाता है। और इन चारों प्रकार से मुख्य पॉइंट को जरूर याद कर लीजिएगा, इसे क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं और पक्का पूछा भी जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और इन वीडियो को, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों तक भी शेयर कीजिए, जिससे जिसको भी इस वीडियो की जरूरत हो उसके पास ये वीडियो पहुंच जाए। तो दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।